हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel SSC exam preparation में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 अगस्त 2017 को first shift में पूछे गए maths के questions की, जो अभी तक मुझे मिले हैं। Because exams online हो रही है, इस कारण सारे questions का मिलना संभव नहीं हो पा रहा है। जैसे जैसे हमें मिलेगी हम अपलोड करते जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी अपलोड करें उसके आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो मुझे मिले हैं वो है, if P into three by four equal to Q into seven by eleven then P ratio Q equal to what. ये आपका रेशियो का क्वेश्चन है जो कि काफ़ी इजी है। हमारा बोल रहा है कि P into three by four equal है किसके, तो Q into seven by eleven से। तब हमसे पूछ रहा है P ratio Q equal to क्या होगा। तो हम जैसे कि इसमें देखें तो हम इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। P ratio Q equal to क्या हो जाएगा, तो seven by eleven multiply by four by three. इस तरह से ये हमारा आ गया twenty eight ratio thirty three. Next जो हमारा क्वेश्चन है वो आपका प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन है। कह रहा है अगर if profit is one seventy percent of CP, if CP increases twenty percent then profit is. ये हमारा क्वेश्चन कर रहा है कि अगर प्रॉफिट जो है कॉस्ट प्राइस के वन हंड्रेड सेवेंटी परसेंट हो, ये हमारा दे दिया है कि जो कॉस्ट प्राइस है, हम माना कि हमने हमारा कॉस्ट प्राइस है हंड्रेड, बोल रहा है इसका जो प्रॉफिट है वो कॉस्ट प्राइस का वन सेवेंटी परसेंट है, तो प्रॉफिट हमारा क्या होगा हंड्रेड का वन सेवेंटी परसेंट, तो हमारा प्रॉफिट हो गया कितना, तो two hundred sorry one hundred seventy. हमारा प्रॉफिट कितना हो गया, तो वन हंड्रेड सेवेंटी। फिर हमसे बोल रहा है क्या, इतना तो हमारा हो गया। उसके बाद हमें कंडीशन दे रखा है, पूछ रहा है कि अगर सीपी यानी कि कॉस्ट प्राइस इंक्रीज करता है ट्वेंटी परसेंट से तब प्रॉफिट क्या होगा। तो अगर हम देखें नेक्स्ट कंडीशन की बात कर रहा है कि कॉस्ट प्राइस जो है ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज करता है, तो अगर ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज करेगा तब हमारा कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, तो हंड्रेड का हंड्रेड से इंक्रीज कर रहा है ट्वेंटी परसेंट, तो hundred multiply by one twenty divided by one hundred. इस तरह से हमारा कॉस्ट प्राइस आ गया वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब हमारे पास कॉस्ट प्राइस भी मालूम चल गई। तब हमसे पूछ रहा अगर ऐसा होता है तब प्रॉफिट क्या होगा, तो हमारा प्रॉफिट क्या हो जाएगा, तो अगर हमारा कॉस्ट प्राइस हंड्रेड है, प्रॉफिट है वन सेवेंटी, तो हमारा सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, तो one hundred plus one hundred seventy, because हम जानते हैं selling price equal to cost price plus profit, यानी कॉस्ट प्राइस हमारा हो गया two hundred seventy, sorry selling price हो गया हमारा टू हंड्रेड सेवेंटी और कॉस्ट प्राइस आपको दे रखा है वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो हमारा प्रॉफिट कितना हो जाएगा, तो two hundred seventy minus one hundred twenty यानी कि वन फिफ्टी। अगर आपसे प्रॉफिट परसेंट पूछे तो हमें इसमें क्या करना है, one fifty divided by one twenty multiply by one hundred, ये हमारा क्या हो जाएगा, तो प्रॉफिट परसेंट। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन अलजेब्रा से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपका X plus one by x का वैल्यू दिया हुआ था, क्या वैल्यू दिया हुआ था वो हमें नहीं मालूम। तब हमसे पूछ रहा है x to the power six plus one by x to the power six equal to what. तो हमें इसकी वैल्यू नहीं मालूम है, तो हमने माना कि इसका वैल्यू क्वेश्चन में समथिंग कुछ भी हो सकता है, बट बिकॉज हमें नहीं मालूम है तो हमने इसका वैल्यू थ्री मान लिया। आपको हमने इसके बनाने के बहुत सारे ट्रिक्स बताए हैं जो आप हमारे पिछले वीडियोस में देख सकते हैं। तो हम इसमें करेंगे क्या, दे रखा है x plus one by x equal to three, तो x cube plus one by x cube, because x six plus one by x six पूछ रहा है, तो हम इसे लिख सकते हैं एक्स क्यूब प्लस, ये हो गया हमारा एक्स क्यूब का whole square plus one by x cube का होल स्क्वायर। या फिर हम इसे, आप देख रहे होंगे कि सिक्स जो है x to the power six, वो हमारा फॉर्मूला किसका बन रहा है, तो क्यूब से बन रहा है। तो हम यहाँ से सबसे पहले x cube plus one by x cube का निकाल लेंगे वैल्यू। तो x cube plus one by x cube का वैल्यू हमने आपको बताया है पिछले पार्ट्स में, ट्रिक के रूप में बताया था कि अगर हमारा दिया रहे x plus one by x equal to k, तब हमारा होता है x cube plus one by x cube equal to क्या होता है, तो k cube minus three k, k cube minus three k. तो ये हमारा हो जाएगा कितना, तो थ्री का cube minus three into three, तो इस तरह से ये हमारा हो गया ट्वेंटी सेवन माइनस नाइन यानी कि एटीन। अब हमें x cube plus one by x cube मालूम है, अब हम इसमें दोनों तरफ होल स्क्वायर कर देंगे। दोनों तरफ होल स्क्वायर करने से हमारा क्या होगा, डायरेक्टली हमें x six plus one by x six का वैल्यू मालूम चल जाएगा। तो x cube plus one by six का होल स्क्वायर इक्वल टू हो गया एटीन का स्क्वायर। तो x cube plus one by x cube का होल स्क्वायर होगा क्या, तो x to the power six plus one by x to the power six plus two into x का cube into one by x cube equal to हमारा हो गया एटीन का स्क्वायर यानी कि three hundred twenty four. X cube से one by x cube cancel हो गया, अब हमारे पास बचा क्या, तो x to the power six plus one by x to the power six equal to three twenty four minus two यानी कि थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel SSC exam preparation में। हमारा maths का जो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था वो था सिंपल इंटरेस्ट से। ये क्वेश्चन हमारा था कि अगर आपका दिया हुआ था आपको क्वेश्चन में क्या, तो दर दिया हुआ था आपका फाइव परसेंट और क्या दिया हुआ था आपका, दिया हुआ था मूलधन यानी कि प्रिंसिपल और इंटरेस्ट में डिफरेंस दिया, दे दिया था ढाई सौ रुपये, ढाई सौ रुपये आपको दे के रखा था और आपका समय दे दिया था कितना, तो पंद्रह साल। तो अब हमसे पूछ रहा था कि उसका मूलधन कितना होगा, तो हम इसे कैसे निकालेंगे। तो हम इस तरह के क्वेश्चन में करते क्या है, रेट हमारा फाइव परसेंट है, उसे हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले उसे हम बदल लेंगे फ्रैक्शन में। तो ये हमारा हो गया फ्रैक्शन में कितना, वन ट्वेंटी। उसके बाद हमारा, उसके बाद हम क्या करते हैं, जो हमारे नीचे यानी कि डिनोमिनेटर में होते हैं उसे हम प्रिंसिपल मान लेते हैं। तो हमारा प्रिंसिपल हो गया ट्वेंटी यूनिट।
और टाइम हमारा दे रखा है पंद्रह ईयर्स, तो इंटरेस्ट इन फिफ्टीन ईयर्स हमारा कितना हो जाएगा, तो अगर हमारा प्रिंसिपल ट्वेंटी हो तो फिफ्टीन ईयर्स में प्रिंसिपल ट्वेंटी और इंटरेस्ट है हमारा वन, तो फिफ्टीन ईयर्स में इंटरेस्ट कितना हो गया, तो वन इंटू फिफ्टीन, तो हमारा इंटरेस्ट आ गया फिफ्टीन यूनिट। अगर हम डिफरेंस की बात करें तो हमारे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट में डिफरेंस कितने का हो गया, तो फाइव यूनिट्स का, बट हमारा दे रखा है डिफरेंस कितने का, तो टू हंड्रेड फिफ्टी का, यानी कि फाइव यूनिट हमारे बराबर है किसके, तो टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के। तब हमसे पूछ रहा है कि अब प्रिंसिपल, तो अगर फाइव यूनिट टू हंड्रेड फिफ्टी के बराबर हो तो ट्वेंटी यूनिट किसके बराबर हो जाएंगे, तो ट्वेंटी यूनिट बराबर होगा हमारा R S two hundred fifty multiply by twenty divided by five. इस तरह से हमारा प्रिंसिपल आ गया आर एस वन थाउजेंड। नेक्स्ट इसी तरह से हम बात करें तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दिया था वो था आपका टाइम एंड वर्क से रिलेटेड। कह रहा था कि पी जो है कोई काम को कितने दिनों में करता है, तो ट्वेंटी डेज में करता है, और क्यू उसी काम को करता है कितने दिनों में, तो ट्वेंटी फोर डेज में। और दे रखा था आपको कि आर उस काम को कितने दिनों में करता है, तो थर्टी डेज में। तो हमसे पूछ रहा है कि क्यू और आर दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में कर सकते हैं। तो हम इसमें क्या करेंगे, सीधे हम पी क्यू आर तीनों को हमें देखने का कोई ज़रूरत नहीं है, बिकॉज हमसे क्यू और आर का पूछ रहा है। तो क्यू अगर किसी काम को चौबीस दिन में करे, आर उसी काम को तीस दिन में करे, तो हमने आपको टाइम एंड वर्क का अगर हम आप हमारा पिछला वीडियोस देखें तो उसमें हम आपको बताए थे टाइम एंड वर्क का सबसे पहला फंडा हमने क्या बताया था, एलसीएम लेना। पी क्यू करता है चौबीस दिन में, आर करता है तीस दिन में, तो दोनों का एलसीएम कितना हो गया, तो वन ट्वेंटी। इसके बाद हम इसे एलिगेट करेंगे तो एलिगेट करके हमारा आया फाइव और फोर, यानी कि हमारा क्या आ गया कि क्यू जो है एक दिन में फाइव यूनिट वर्क करता है और आर एक दिन में फोर यूनिट वर्क करता है, तो दोनों मिलकर एक दिन में कितने यूनिट वर्क करेंगे, यानी कि क्यू प्लस आर का वन डे वर्क हमारा कितना हो जाएगा, तो वन डे वर्क हो जाएगा फाइव प्लस फोर यानी कि नाइन यूनिट। तो अगर क्यू और आर दोनों मिलकर एक दिन में नौ यूनिट वर्क करता है और हमारे पास टोटल वर्क था वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो क्यू और आर का हमारा कितने दिनों में काम को ख़त्म कर सकते हैं एक साथ, तो वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाई नाइन। इस तरह से अगर हम इसे कैलकुलेट करें तो ये हमारा थर्टीन पॉइंट समथिंग कर आ जाएगा, थर्टीन पॉइंट थ्री समथिंग आ जाएगा, यानी कि हम इसे अप्रॉक्स कहें तो फोर्टीन डेज में काम को कंप्लीट कर देगा। नेक्स्ट हम इसके questions देखें तो नेक्स्ट हमारा था ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड questions था। कह रहा था हमें cos square theta minus sine theta equal to one by four, ये आपको दे के रखा था। तो अगर हम देखें तो cos square theta minus sine theta equal to one by four है, तो हम इसे सॉल्व करके देखें तो one minus sine square theta minus sine theta equal to one by four हो गया।
तो हमारा आ गया sine square theta plus sine theta equal to क्या आ गया, तो अगर हम यहाँ से माइनस को कॉमन भी ले लें तो ये हमारा क्या बच जाता है, sine square theta plus sine theta equal to हमारा आ जाएगा वन बाई फोर इधर गया, साइन स्क्वायर थीटा ये सब इधर आ गया, तो one minus one by four यानी कि थ्री बाई फोर। तो अब हम कह सकते हैं sine square theta plus sine theta minus three by four equal to zero, इतना आपका आ गया। अब ऑप्शंस आपके चार थे, उसमें से आपको चूज करना था कि कौन सा ऑप्शन है जो इससे सपोर्टिव है। नेक्स्ट था हमारा जो क्वेश्चन वो ज्योमेट्री से रिलेटेड था। आपको एक ट्रायंगल दे रखा था, इस तरह से आपका एक ट्रायंगल दे रखा था। इस ट्रायंगल में अगर बोला जाए तो यहाँ से हमारा बीच से एक रेखा खींचा था, फिर यहाँ से इस तरह से खींचा था, ये आपका 90 डिग्री बोल के रखा था और ये एंगल आपको 54 डिग्री दे के रखा है, ये एंगल आपको 46, इस एंगल का वैल्यू आपको 46 दे रखा था, इसका वैल्यू आपको x दे रखा है, इसका वैल्यू y। तो अब हमसे पूछ रहा था x एंड y का वैल्यू। तो x की वैल्यू की बात करें तो अगर हम देखें तो ये हमारा एक ट्रायंगल है, तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो हम जानते हैं एक ट्रायंगल में सारे एंगल्स का वैल्यू 180 होता है, तो x का वैल्यू हो गया 180 माइनस 54 प्लस 46, तो ये हमारा कितना आ गया, तो 80 डिग्री। x का वैल्यू आपका आ गया। और ये आपका एक ही रेखाखंड पर खींचे गए कोण है, तो एक ही रेखाखंड पर जितने भी कोण खींचे जाते हैं वो कितने होते हैं, तो 180 डिग्री। तो यहाँ पे हमारा आ गया x plus y equal to one eighty। अब x का वैल्यू आपको दे रखा है 80, तो y का वैल्यू कितना हो गया, तो 100, यानी कि y हमारा आ गया 100। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन की आप अगर बात की जाए तो वो हमारा मेंसुरेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपको दे रखा है कि कोई स्फेयर है, कोई क्या है तो स्फेयर, उसके डायमीटर आपको दे रखे थे, डायमीटर आपका दे रखा है कितना, तो 17.5 सेंटीमीटर। और कह रहे हैं कि अगर डायमीटर चेंज हो जाए, डायमीटर चेंज होके आर बाई टू हो जाए, यानी कि अपने त्रिज्या की आधी हो जाए, तब उसके सरफेस एरिया में, सरफेस एरिया के परसेंटेज में कितने का चेंज होगा, ये हमसे पूछ रहा था। अगर डायमीटर चेंज होके आर बाई टू हो जाए तो, तो हम इसमें क्या करेंगे, हम, हम इसमें 17.5 को नेग्लेक्ट करके चलना है, कुछ भी नहीं समझना है। तो अगर हमारा डायमीटर की बात किया जाए तो अगर हमारा डायमीटर वही रह गया तो हमारा रेडियस कितना हो जाएगा, तो आर। तो इस तरह से अगर इस तरह के कंडीशन हो तब हमारा फर्स्ट, फर्स्ट हमारा सरफेस एरिया की बात की जाए तो फर्स्ट सरफेस एरिया हमारा हो गया फोर पाई आर स्क्वायर. और अगर second surface area after change हमारा क्या हो जाएगा, तो हमारा हो जाएगा four pi R by two का होल स्क्वायर।
तो ये हमारा हो गया four by four pi r by two का होल स्क्वायर। तो ये हमारा क्या आ गया, तो four pi r square by four यानी कि पाई आर स्क्वायर. सॉरी ये डायमीटर नहीं, ये हमारा बोल रहा था रेडियस अगर अपनी आधी हो जाए तब, रेडियस अगर अपनी आधी हो गई तो इसका सरफेस हो गया four, four pi r by two का होल स्क्वायर। तब हमारा सेकेंड सरफेस आ गया पाई आर स्क्वायर. तो हमसे पूछ रहा था सरफेस एरिया के परसेंटेज चेंज, तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो सरफेस एरिया में चेंज कितना हो गया, तो थ्री पाई आर स्क्वायर. और पहले से हमारा सरफेस एरिया था फोर पाई आर स्क्वायर, तो सरफेस एरिया में परसेंटेज चेंज कितना हो गया, तो थ्री बाई फोर, और ये हमारा हो गया ट्वेंटी फाइव यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आपका ट्रिगोनोमेट्री से रिलेटेड क्वेश्चन था। ये हमारा बोल रहा है वन बाई कॉसेक थीटा, आपका पूछ रहा है one by cosec theta plus cot theta equal to what. तो हम इसमें क्या करेंगे, सबसे इजी वे हमारा क्या है कि हम सारे को cos theta and sine theta में चेंज कर देंगे। तो ये हमारा क्या हो गया, तो one by one divided by sine theta cosec theta का वैल्यू होता है one by sine theta plus cot theta का वैल्यू होता है cos theta by sine theta. तब इसका वैल्यू हमारा आ गया कितना, तो sine theta divided by one plus cos theta. यहाँ से एलसीएम लेंगे तो हमारा साइन थीटा ऊपर चला जाएगा, तो इस तरह से हमारा आ गया sine theta divided by one plus cos theta. आपका क्वेश्चन था इसका होल स्क्वायर, तो ये हमारा आ जाएगा होल स्क्वायर, तो हमारा हो गया sine theta divided by one plus cos theta का होल स्क्वायर। इसके बाद आपको बाई ऑप्शन चेक करना है कि इसमें हमारा कौन सा सपोर्टिव है। नेक्स्ट हम देखें तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था अलजेब्रा से रिलेटेड था। आपको दे रखा था y equal to two x divided by x plus one, तब आपसे पूछ रहा था one divided by y plus one plus two y divided by y square minus one equal to what. तो ये भी आपका अलजेब्रा से रिलेटेड क्वेश्चन था, इसे भी आपको बाई ऑप्शन सॉल्व करने थे। तो आज के लिए बस इतना ही। आगे के questions के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। आगे के questions जैसे ही हमारे पास आएंगे तो जल्द ही वो भी उपलब्ध करवा दी जाएगी। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel SSC exam preparation में। आज इस वीडियो में हम देखेंगे maths के उन questions को जो कि 6 अगस्त को पूछे गए हैं। हम उन सारे questions को यहाँ डिस्कस करेंगे जो अभी तक मुझे मिले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा जो आज का maths के questions की बात करें तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं ज्योमेट्री की। तो ज्योमेट्री से आपको ट्रायंगल से एक क्वेश्चन पूछा था। आप ध्यान से देखिएगा उस क्वेश्चन को, questions आपके लैंग्वेज में थे बट लैंग्वेज आप मेरी बातों को समझ के इसके लैंग्वेज को आसानी से देख सकते हैं। तो आपके questions क्या थे, एक ट्रायंगल था आपके पास, इस ट्रायंगल का नेम हमने माने ए बी सी।
ए बी सी आपके पास एक ट्रायंगल था, इसके बीच में एक लाइन खींचा हुआ था डी ई, और आपको दे के रखा था गिवन क्या था, तो आपका गिवन था डी ई पैरेलल बी सी, और आपका बी डी का वैल्यू गिवन था x minus three centimetre, A B का वैल्यू आपका गिवन था two x centimetre, E C का वैल्यू था एक्स माइनस टू सेंटीमीटर और ए सी का वैल्यू आपको दे रखा था two x plus three centimetre. और आपसे पूछ क्या रहा था, तो एक्स इक्वल टू व्हाट। तो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसे हम सॉल्व करेंगे किस चीज़ से, आपने पढ़ रखा होगा थेल्स थ्योरम। तो हम इसे सॉल्व करेंगे थेल्स थ्योरम से। यहाँ पे हम थेल्स थ्योरम का यूज़ करें तो थेल्स थ्योरम कहता है B B D by, because आपके पास वैल्यू ए डी का नहीं बी डी का दे रखा है, आप चाहे तो इसे ए डी का अलग से निकाल लें, बट हम उतना कैलकुलेशन क्यों करें, हम डायरेक्टली लिख सकते हैं B D divided by A B equal होगा किसके, तो E C divided by A C के। अब हम आसानी से इसमें वैल्यू पुट कर सकते हैं, तो हमारा बी डी का वैल्यू होगा क्या, तो x minus three divided by A B का वैल्यू कितना हो गया, तो टू एक्स इक्वल आपका किसका हो गया, तो x minus two divided by two x plus three. अब बाई क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, two x square plus three x minus six x minus nine equal to आपका क्या हो गया, तो इधर से किया तो two x square minus four x. अब टू एक्स स्क्वायर से टू एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, अब हमारे पास बचा क्या, तो minus three x plus four x equal to nine. तो ये हमारे पास आ गया एक्स का value equal to nine. Next question की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था किससे, तो प्रॉफिट एंड लॉस से। प्रॉफिट एंड लॉस में आपने पढ़ा होगा, हमने आपको इसके आपके बहुत सारे वीडियोस बताए हैं और जो क्वेश्चन पूछा गया था उस तरह के तो हमने आपको बहुत सारे questions बताए थे। तो ये क्वेश्चन क्या कर रहा था कि किसी वस्तु को तेरह हज़ार चार सौ रुपये में बेचा गया है। कितने में बेचा गया है, तो इसका सेलिंग प्राइस हम लिख देते हैं तेरह हज़ार चार सौ रुपये में बेचा गया है। अगर ऐसा करते तो अब हमें पचास परसेंट का लॉस होता है। तब हमसे पूछ रहा है कि अगर हम पचास परसेंट का प्रॉफिट कमाना चाहें तब हम उसे कितने में बेचेंगे। तो हम इस तरह के questions में क्या करते हैं, हमने हम मान लेते हैं कि हमने वस्तु को खरीदा कितने में था, तो सौ यूनिट में। अगर हम इस पे पचास परसेंट की हमें हानि हो, होगी तब इसे कितने में बेचेंगे, तो फिफ्टी यूनिट में। और अगर पचास परसेंट का प्रॉफिट हो तब इसे कितने में बेचेंगे, तो एक सौ पचास यूनिट में। अब हम देखें तो हमारा दे रखा है कि पचास परसेंट हानि पे हम पचास यूनिट में बेच रहे हैं, बट हमारा क्वेश्चन कितना है, तो तेरह हज़ार चार सौ रुपये हमारा दे रखा है, तो यानी कि पचास यूनिट हमारे बराबर है किसके, तो तेरह हज़ार चार सौ रुपये के। तो अगर हम पचास परसेंट प्रॉफिट कमाना चाहे तब इसका विक्रय मूल्य क्या होगा, तो हम उसके लिए क्या करेंगे, अगर पचास यूनिट तेरह हज़ार चार सौ के बराबर है तो एक सौ पचास यूनिट किसके बराबर होगी, तो एक सौ पचास यूनिट बराबर आर एस तेरह हज़ार चार सौ इंटू एक सौ पचास डिवाइडेड बाई पचास। इस तरह से ये हमारे कितने आ जाएंगे, तो अगर हम इसे टोटली कैलकुलेट करें तो ये हमारा हो गया चार तीय बारह, तीन तीय नौ, एक दस, तीन एक चार, फोर जीरो टू डबल ज़ीरो। क्या हमारा आ गया? तो four zero two double zero रुपये में। नेक्स्ट अगर हम इस पे क्वेश्चंस देखें तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन किस चीज़ से था? तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था एवरेज से। एवरेज जैसा कि आपको लगता होगा कि बहुत ही ज़्यादा इजी चैप्टर है, बट इससे आपको कुछ कैलकुलेशन के लायक क्वेश्चन दिए थे, कुछ थोड़ा हार्ड आपको बनाने की कोशिश की गई थी। तो ये हमारा क्वेश्चन था, इसमें आपको डाटा दे रखा था क्या? तो आपको दे रखा था कि तीन लगातार यानी कि थ्री कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर, तीन लगातार इवन नंबर का आपका एवरेज दे रखा था कितना? तो तीन लगातार इवन एवरेज नंबर का एवरेज दे रखा था ए। तब हमसे पूछ रहा था कि इसमें पांच लगातार और जोड़ दे तो हम तीन से शुरू करना है और आठ लगातार इवन नंबर का एवरेज कितना होगा, इक्वल टू व्हाट। तो हम इसे कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमने माना कि तीन लगातार इवन नंबर हो क्या गया, तो x plus two, x plus three, x plus sorry x plus two, x plus four, x plus six, आगे बढ़ते जाएंगे तो x plus eight, x plus ten, x plus twelve, इस तरह से ये हमारा बढ़ते जाएगा और आठ लगातार पूछ रहा है। तो हम सबसे पहले तीन लगातार इवन नंबर का हमारा एवरेज दे रखा है ए, तो हम यहाँ से तीन लगातार इवन नंबर का अगर एवरेज निकालें तो क्या हो गया, तो three x plus twelve divided by three equal to A, इस तरह से हमारा आ गया ए इक्वल टू क्या, तो एक्स प्लस फोर। और हमसे पूछ रहा है आठ लगातार, तो आठ लगातार इवन नंबर की बात करें तो आठ एक्स आप में ऐड हो गया तो एट एक्स हो गया। अब हमें ऐड क्या करना है, तो दो से चार बढ़ रहा है, चार से छः यानी कि टू टू ऐड हो रहा है, तो दो चार छः आठ दस बारह इन सारे का हमारा सम निकालेंगे तो सम इसका होगा क्या, तो एस एन इक्वल टू क्या होगा, तो सम की बात करें तो इसका आपको फॉर्मूला मालूम होगा eight by two into two into two plus seven into two, इस तरह से ये हमारा आ गया फोर और ये हमारा हो गया फोर प्लस फोर्टीन यानी कि कितना हो गया, तो एटीन मल्टीप्लाई बाई फोर यानी कि सेवेंटी टू। तो आठ लगातार इवन नंबर का हमारा सम आ गया eight x plus seventy two. अब हमसे पूछ रहा है इसका एवरेज, तो डिवाइडेड बाई एट, तो इस तरह से हमारा आ गया एक्स प्लस नौ एवरेज, बट हमारा बोल रहा है ए के रूप में, तो हम यहाँ पे देखें तो एक्स प्लस फोर को अलग कर दिया, बच गया फाइव प्लस फाइव यानी कि हमारा हो गया एवरेज क्या, तो A plus five. Next question की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किससे था, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था परसेंटेज से, उसमें आपका पॉपुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन था। हमारा क्वेश्चन कर रहा था कि किसी शहर की प्रेजेंट पॉपुलेशन यानी कि वर्तमान जनसंख्या, प्रेजेंट पॉपुलेशन हमें दे रखा था कितना, तो छब्बीस जीरो एक जीरो।
और बोल रहा है कि इसका जो है पर ईयर पॉपुलेशन जो है टू परसेंट इंक्रीज कर रहा है। तब हमसे पूछ रहा था कि दो साल पहले, टू ईयर बिफोर, दो साल पहले उस शहर का पॉपुलेशन कितना था। प्रेजेंट पॉपुलेशन आपको दे रखा है छब्बीस हज़ार दस, सॉरी छब्बीस जीरो वन जीरो। तो आपसे पूछ रहा है दो साल पहले का पॉपुलेशन कितना होगा। तो इसको बनाने के तो दो तरीके होते हैं। एक तो आप क्या करोगे, एक सौ P into population into one zero two divided by one zero, ये सब करोगे। इससे भी इजी हमारा क्या तरीका होता है, हम इसे रेशियो से सॉल्व करते हैं। तो रेशियो से कैसे सॉल्व करेंगे, तो हमने माना कि दो साल पहले हमारा था पॉपुलेशन एक सौ, तो एक साल बाद इसका पॉपुलेशन कितना होगा, तो एक सौ दो। तो अगर हम इसे फिफ्टी और फिफ्टी वन भी लिख सकते हैं, दोनों तरफ से ये हमारा रेशियो था तो कट हो गया, तो फिफ्टी एंड फिफ्टी वन। तो एक फर्स्ट ईयर का पॉपुलेशन हमारा इसी रेशियो में बढ़ेगा और सेकेंड ईयर का पॉपुलेशन भी इसी रेशियो में बढ़ेगा, फिफ्टी रेशियो फिफ्टी वन। अब हम यहाँ पे देखें तो बोल रहा है कि प्रेजेंट पॉपुलेशन उसका कितना है, तो छब्बीस हज़ार दस यानी कि फिफ्टी वन। और यहाँ पे हम देखें तो फिफ्टी वन का स्क्वायर होता है छब्बीस सौ एक, यानी कि हमारा अगर हमने माना कि हमारा फर्स्ट ईयर का पॉपुलेशन जो इंक्रीज करने के बाद फिफ्टी वन हुआ था और सेकेंड ईयर का दोनों ईयर का मिला के यानी कि प्रेजेंट पॉपुलेशन की बात करें तो हमारा आ गया फिफ्टी वन का स्क्वायर यानी कि छब्बीस सौ एक। और दो साल पहले हमारा पॉपुलेशन कितना था, तो पच्चीस सौ। तो यहाँ पे देखें हम तो दो साल पहले हमारा ये हमारा दो साल पहले का पॉपुलेशन हो गया पच्चीस सौ और प्रेजेंट पॉपुलेशन हो गया छब्बीस सौ एक। तो और यहाँ बट यहाँ पे हमारा दे रखा है प्रेजेंट पॉपुलेशन कितना है, तो छब्बीस हज़ार दस यानी कि दस की बढ़ोतरी हो रही है। तो हमारा दो साल पहले प्रेजेंट पॉपुलेशन कितना हो जाएगा, तो पच्चीस हज़ार। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था मेंसुरेशन से। आपको दे रखा था कि एक समलंब चतुर्भुज है, इस तरह से हमने बना दिया। यहाँ पे हमारा एक समलंब चतुर्भुज हो गया, जैसा कि आपको दे रखा था एक ट्रेपेजियम यानी कि समलंब चतुर्भुज है। उसके दो समानांतर भुजाओं का आपका वैल्यू दे रखा था, ये ए बी सी डी आपका समलंब चतुर्भुज हो गया। और दो समानांतर भुजाओं की वैल्यू कितनी दे रखी थी, तो 4.56 सेंटीमीटर और 1.44 सेंटीमीटर। और ये जो हमारा बीच से ये हमारा हो गया लंब, यानी कि एच की वैल्यू हमें दे रखी थी कितनी, तो 30 सेंटीमीटर। और आपको एक कंडीशन दे रखी थी कि हमारा खर्चा क्या है कि अगर हम इस खेत को जोतना चाहते हैं, या आप मान लें कि एक खेत है, तो अगर हम इस खेत को जोतना चाहते हैं तो हमारा एक सौ अट्ठासी रुपये पर सेंटीमीटर स्क्वायर खर्च है। तो हमसे पूछ रहा है टोटल हमारा खर्च कितना होगा, टोटल एक्सपेंडिचर कितना होगा। तो हम इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले टोटल एक्सपेंडिचर की बात करें तो सबसे पहले हम इस तरह के क्वेश्चन में क्या करते हैं, एरिया निकाल लेते हैं। जितना हमारा खेत का एरिया होगा उतना ही हमारा खर्च भी होगा इसे जोतने में। तो हमारे एरिया समलंब चतुर्भुज का एक एरिया जानते हैं क्या होता है, तो वन बाई टू इंटू समांतर भुजाओं का योग, तो ये हमारा कितना हो गया, तो one point four four plus four point five six multiply by thirty centimetre. इस तरह से हमारा एरिया आ गया नाइन्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। और कह रहा है कि पर ईयर पर सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा खर्च है एक सौ अट्ठासी रुपये, तो टोटल खर्च, टोटल हमारा एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा, तो टोटल एक्सपेंडिचर हमारा हो जाएगा कितना, तो एक सौ अट्ठासी इंटू नब्बे सेंटीमीटर स्क्वायर। इस तरह से ये हमारा आ गया एक छः नौ दो जीरो रुपये, एक छः नौ दो जीरो रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका क्या, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन अलजेब्रा से रिलेटेड था। क्वेश्चन क्या था, तो x plus one by x की वैल्यू आपकी दे रखी थी अंडर रूट थर्टीन। देन आपसे पूछ रहा था x to the power five plus one by x to the power five equal to what. पिछले वीडियो की अगर बात करें, पाँच अगस्त की बात करें तो उसमें भी आपको इस तरह के क्वेश्चन थे, बस उसमें आपको x to the power six plus one by x to the power six की वैल्यू पूछे थे। इसमें आपको x to the power five plus one by x to the power five की वैल्यू पूछा है। तो अब हम इसे कैसे बनाएंगे, तो इसे बनाने के आपको हमने पिछले वीडियोस में भी बहुत सारे तरीके बताए, अगर आप हमारे अलजेब्रा के ट्रिक्स देखें तो। वैसे हम इसे कैसे बनाएंगे, तो हम इसके डायरेक्ट एक डायरेक्ट इसमें एक ट्रिक यूज़ करते हैं। वो ट्रिक क्या होता है, तो p to the power five minus five p q plus minus five p q plus five p. अब हम इसमें p की जगह पे वैल्यू पुट कर दे तो अंडर रूट थर्टीन का whole five minus five under root thirteen का whole cube plus five under root thirteen. अब थर्ड अंडर रूट थर्टीन का होल फाइव कितना हो गया, तो one sixty nine root thirteen minus ये हमारा कितना हो गया, तो sixty five root thirteen plus ये हमारा कितना हो गया, तो फाइव रूट थर्टीन। अब इसे हमने टोटली यूज़ किया तो ये हमारा आ गया एक सौ नौ रूट थर्टीन। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो ये आपका सिंप्लीफिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन क्या था, twelve divided by under root five plus under root three plus eighteen divided by root five minus root three equal to what. तो इसे बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसे बनाने के लिए एक तो आप रेशनलाइजेशन यूज़ कर सकते हो या फिर दूसरे रूल क्या यूज़ कर सकते हो, तो आप डायरेक्टली यहाँ पे एलसीएम ले सकते हो। तो ये हमारा आ गया twelve root five minus root three plus eighteen root five plus root three, और ये हमारा हो गया, नीचे आएगा ये हमारा कितना, तो under root five plus root three into root five minus root three, यानी a square minus b square के रूप में। तो ये हमारा हो गया अंडर रूट फाइव का होल स्क्वायर माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर। अब हम इसे टोटली सॉल्व करें तो ये हमारा twelve root five plus eighteen root five कितना हो गया, तो या फिर हम इसमें क्या कर सकते हैं, या तो आप इसे इतना मल्टीप्लाई करो, ऐड करो, तो ये हमारा कितना हो गया, तो थर्टी रूट फाइव माइनस ये हमारा हो गया twelve root three plus eighteen root three, और ये हमारा फाइव माइनस थ्री यानी कि टू, तो ये हमारा कितना हो गया, तो thirty root five plus six root three divided by two, यानी कि हमारा आंसर हो गया fifteen root five plus three root three. Three को कॉमन लेंगे तो हमारा क्या हो गया, तो हमारा हो गया five root five plus root three. तो, तो जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि हम जो भी अपलोड करें उसके आपको अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की अगर बात करें तो हमें सबसे पहले questions मिले किससे हैं, तो हमारे questions हैं जो कि काफ़ी इजी है। अगर आप इसे अच्छी तरीके से समझ लो तो ये आपका काफ़ी इजी क्वेश्चन, आपका ये सेंटेंस में बना हुआ questions थे, बट बिकॉज एग्जाम्स ऑनलाइन नहीं हो, ऑनलाइन होते तो हमें टोटल लाइज लाइन बाय लाइज हमें questions नहीं मिल पाए, इस कारण हमने हमें आप इस, मेरी बातों को समझने की कोशिश करें, आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। तो हमसे क्वेश्चन कर रहा था कि उन्नीस हज़ार रुपये एक आदमी के पास कितने रुपये हैं, तो उन्नीस हज़ार रुपये, जिसमें कि उस आदमी के तीन बेटे हैं। कितने बेटे हैं, तो तीन बेटे हैं, दो बेटियां हैं और एक वाइफ है। इन सब में इसे बांटने उस रुपए को, उन्नीस हज़ार रुपये को तीन बेटे, दो बेटियां और एक पत्नी में बांटने हैं। उसके बाद इसमें भी आपका कंडीशन है कि उसकी जो बेटी है, एक, एक डॉटर को, एक डॉटर को जो है उसके सन का 1.5 मिलता है। एक डॉटर को क्या है, उसके सन का 1.5 मिलता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि एक डॉटर को मिलता कितना है, अगर एक सन को एक्स यूनिट मिलता है, एक सन को हमारा एक्स रुपीज़ मिलता है, तो एक डॉटर को कितने रुपीज़ मिलेंगे, तो इसका 1.5 बोले, बोले कि सन को, एक डॉटर को एक सन का थ्री वन पॉइंट फाइव मिलता है, यानी थ्री बाई टू मिलेगा। तो अगर सन को एक्स मिलेगा तो डॉटर को थ्री बाई टू एक्स मिलेगा। ये हमारे पर हो गए, एक, एक बेटे को अगर एक्स रुपये मिलेगा तो एक बेटियां को थ्री बाई टू एक्स मिलेगा। उसके बाद बात किया जाए पत्नी को, तो पत्नी को जो है सन से छः सौ रुपये कम मिलते हैं, तो पत्नी को कितने हो गए, तो एक्स माइनस छः सौ। पत्नी को कितने मिले, तो एक्स माइनस छः सौ। हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा था कि तीनों बेटों को मिला के उसे कितने, तीनों बेटों को कितने रुपए मिले, तो हमें वो निकालने थे। तो हमें मालूम चल गया कि अगर एक बेटे को एक्स रुपीज़ मिलेंगे तो तीनों बेटे को कितने मिलेंगे, तो थ्री एक्स। और अगर एक, एक बेटियां को three by two x rupees मिलेंगे तो दो बेटियों को कितने मिलेंगे, तो थ्री एक्स हो गया, और एक पत्नी को एक्स माइनस छः सौ रुपये मिल रहे हैं। अब हम इन सारे को अगर ऐड करें तो यही हमारा टोटल उतने रुपए थे उसके पास उन्नीस हज़ार रुपये। तो यहाँ से हम एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे तो हमारा वैल्यू कितना हो गया, तो seven x equal to six hundred उधर जाएगा तो आ गया सेवन एक्स इक्वल टू उन्नीस हज़ार छः सौ। इस तरह से हमारा एक्स का वैल्यू आ गया कितना, तो अट्ठाईस सौ। तो आपके क्वेश्चन में मिस्टेक क्या होती है कि आप डायरेक्ट इस अट्ठाईस सौ को आंसर लिख देते हैं, बट आपको अगर बोले कि बेटों को कितने मिले, यानी तीनों बेटों को मिला के मिले हैं, तो हमारा कितना मिला, तो three multiply by twenty eight hundred, यानी कि चौरासी सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन था जो आपका ट्रिगोनोमेट्री से रिलेटेड क्वेश्चन था। इसमें आपका क्वेश्चन था tan theta plus cot theta equal to what, और आपके ऑप्शंस क्या थे, ऑप्शन ए में थे आपके साइन थीटा, बिकॉज इसके ऑप्शन आपके सबसे ज़्यादा यूजफुल है इसके आंसर करने के लिए। बी में आपके थे two cosec theta. C options की बात करें तो सी ऑप्शन था two tan theta and D option था आपका क्या, तो टू सेक थीटा। तो हमें इसे इसके आंसर निकालने हैं। तो हम इसमें क्या करते हैं, ये इसमें मेरा सबसे बेटर तरीका क्या होता है कि हम थीटा की वैल्यू मान लेंगे। तो थीटा की वैल्यू हमें बहुत सोच समझ के, इसमें आपका यही कन्फ्यूजन दिया है कि थीटा की वैल्यू सोच समझ के मानना है, कुछ ऐसा ना मान लेना है कि जिससे कि हमारा अगर, जैसे कि अगर हमने थीटा का वैल्यू 45 माना तो वन प्लस वन टू हो जाता है, और टू देखे तो अगर 45 रखे तो टू कॉसेक 45 भी टू हो जाएगा और टू सेक 45 भी टू हो जाएगा। तो यहाँ पे ये हमारा कंफ्यूजिंग हो गया। इस कारण हम थीटा का वैल्यू 45 नहीं मान के थीटा का वैल्यू 30 मान के देखते हैं। तो थीटा इक्वल टू अगर 30 माना तो ये हमारा कितना हो गया, और ज़ीरो या वन हम मान नहीं सकते कि बिकॉज ज़ीरो वन मानेंगे तो एक इनफाइनाइट हो जाएगा। तो हम मानेंगे क्या, तो थर्टी या सिक्सटी कुछ भी मान सकते हैं। तो टेन थर्टी कितना होगा, तो टेन थर्टी होता है one by root three plus cot thirty हो गया रूट थ्री। इस तरह से अगर हम इसे टोटली सॉल्व करें तो ये हमारा आएगा फोर रूट थ्री। अब हमें ऑप्शंस में से चेक करना है कि किसके वैल्यू फोर रूट थ्री हो गए। तो साइन थीटा का तो कभी नहीं होगा, two cosec two cosec thirty का कभी नहीं होगा, टू टेन थीटा थर्टी का कभी नहीं होगा, एंड टू सेक थीटा का आपका फोर रूट थ्री होगा। यानी कि आपका ऑप्शन क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट जो आपके क्वेश्चन थे वो प्रॉफिट एंड लॉस या डिस्काउंट कुछ भी कर सकते हैं, इस चैप्टर से रिलेटेड थे। इसमें हमारा क्वेश्चन क्या दे रखा था कि एक आदमी है, वो अगर किसी सामान को बेचता है, आपको इसमें सेंटेंस को समझने है, एक आदमी किसी सामान को अगर पंद्रह हजार नौ सौ नब्बे रुपये में बेचता है, अगर ऐसा करता है तब उसे डिस्काउंट होता है कितने परसेंट का, कितने परसेंट के डिस्काउंट पे बेचेगा तो वो पंद्रह हजार नौ सौ नब्बे में बेचेगा, तो अठारह परसेंट के डिस्काउंट में। तो हमसे पूछ रहा है कि उस कपड़े, उस वस्तु की मार्क्ड प्राइस क्या थी। तो हम इसमें क्या करेंगे, बनाने के बहुत सारे तरीके होते हैं। तो हमने माना कि उसका मार्क्ड प्राइस हंड्रेड था, तो अगर उस पर अठारह परसेंट डिस्काउंट देगा तब उसे कितने में बेचेगा, ये हमारा मार्क्ड प्राइस हो गया। अगर अठारह परसेंट डिस्काउंट देगा तब उसे कितने में बेचेगा, तो सौ माइनस अठारह परसेंट करेगा तो हमारा आ जाएगा एट्टी टू।
बट यहाँ पे हमें दे रखा है कि अठारह परसेंट डिस्काउंट पे पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे में बेचता है, यानी कि एटी टू यूनिट आपके बराबर है किसके, तो पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये के। तब हमसे पूछ रहा मार्क्ड प्राइस क्या होगा, मार्क्ड प्राइस यानी हंड्रेड यूनिट की बात कर रहा है, तो अगर eighty two unit, sorry hundred unit, तो अगर एटी टू यूनिट हमारे बराबर है पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे के, तो हंड्रेड यूनिट किसके बराबर होंगे, तो पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे into one hundred divided by eighty two. इस तरह से हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो मार्केट प्राइस हमारा हो गया उन्नीस हज़ार पाँच सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था आपका वो ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चन था। ये हमारा क्वेश्चन क्या कर रहा था कि दो ट्रेन हैं, दो ट्रेन है वो एक दूसरे के अपोजिट साइड में चल रहे हैं। पहला ट्रेन जो है चालीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है और दूसरा ट्रेन आपका चल रहा है कितने के स्पीड से, तो दूसरा ट्रेन आपका चल रहा है पचास किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। और आपका क्वेश्चन बोल रहा है कि और डिस्टेंस हमें डिस्टेंस हमें तय करने कितने, एक सौ आठ किलोमीटर। तो हमसे पूछ रहा है इसमें टाइम कितना टाइम कितना लगेगा, वो भी क्या आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है सेकंड में। तो हम इसे कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हम जानते हैं कि हमारा अगर स्पीड अगर अपोजिट होता है, अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा हो तो स्पीड हमारा ऐड हो जाता है। तो ये हमारा फोर्टी प्लस फिफ्टी यानी कि नाइन्टी। और हम जानते हैं distance equal to speed by time होता है, तो एक सौ आठ सॉरी डिस्टेंस इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम, तो एक सौ आठ इक्वल टू हो गया नाइन्टी इंटू टाइम हमें नहीं मालूम है, टाइम हमें निकालना है, तो टाइम इक्वल टू क्या हो गया, तो एक सौ आठ बाई नाइन्टी। इस तरह से ये हमारे कितने आ जाएंगे, तो वन पॉइंट टू आवर। बट ध्यान रखिए आपका क्वेश्चन पूछ रहा है सेकेंड में, और आपके जो ऑप्शंस थे इसके और भी ज़्यादा कंफ्यूजिंग थे। आपके ऑप्शंस क्या थे क्वेश्चन में, तो ऑप्शन नंबर ए की बात की जाए तो बहत्तर सेकेंड, ऑप्शन नंबर बी की बात की जाए तो चार सौ बत्तीस सेकेंड, ऑप्शन नंबर सी की बात की जाए तो बारह second and option number D की बात की जाए तो तैंतालीस सौ बीस सेकेंड। ये थे आपके ऑप्शंस। तो हमारा वन पॉइंट टू आवर है तो हम इसे सेकेंड में चेंज करेंगे, तो हम इसे अगर one point two multiply by sixty, किसी किसी स्टूडेंट कंफ्यूजन में ताकि जल्दी हो जाए उस कंफ्यूजन में गलती करके सेवेंटी टू सेकेंड ऑप्शन मार के आ जाएंगे, बट ये तो आपका मिनट हो गया, हमें इसमें सिक्सटी और मल्टीप्लाई करने हैं, तब हमारा कितना सेकेंड हो गया, तो तैंतालीस सौ बीस सेकेंड यानी कि ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन था वो आपका क्वेश्चन क्या था, तो वो भी हम देखते हैं। वो आपका क्वेश्चन था एज से रिलेटेड। किस चीज़ से रिलेटेड था, तो एज से रिलेटेड। अब देखते हैं ये क्वेश्चन क्या कर रहा था। ये क्वेश्चन आपके दो लड़कों के बारे में बात कर रहा था, एक का नाम था अजय, एक का नाम था पंकज। दो लड़के हो गए आपके अजय और पंकज।
और फिर आपका कंडीशन दे रखा था कि अजय की जो आयु है, अजय की आयु के बारे में बोल रहा था कि अजय की आयु चौदह वर्ष पहले, चौदह वर्ष पहले की बात कर रहा है कि चौदह वर्ष पहले अजय की आयु जो है पंकज की चार पंकज की चार गुनी है। पंकज की कितनी है तो चार गुनी, अजय बराबर फोर पंकज, हम अगर शॉर्ट में लिखे तो A equal to four P हो गया। उसके बाद बोल रहा है कि ये हो गया चौदह वर्ष पहले की कहानी। प्रेजेंट एज जो है, परसेंटेज में, प्रेजेंट एज में जो है अजय की आयु पंकज की आयु से दोगुनी है। अभी हम देख रहे हैं चौदह वर्ष पहले अगर हमने ए मान लिया तो परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो ए प्लस फोर्टीन, और पंकज में भी फोर्टीन ऐड होगा तो पी प्लस फोर्टीन। बोल रहा है कि अजय की परसेंटेज जो है पंकज से दोगुनी है तो दो से मल्टीप्लाई कर दिया। अब हम इस वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दे तो four P plus fourteen equal to हमारा आ गया two P plus twenty eight, तो हमारा आ गया two P equal to fourteen, यानी कि पंकज का एज आ गया सेवन। ये सेवन हो क्या गया, तो ये सेवन हमारा हो गया चौदह वर्ष पहले की उम्र, और चौदह वर्ष पहले की उम्र अगर हम अजय की निकालें तो हमारा कितना हो जाएगा सेवन इंटू फोर यानी कि ट्वेंटी एट। और अब देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा था। क्वेश्चन हमसे पूछ रहा था टोटल प्रेजेंट एज, यानी कि अजय और पंकज दोनों की प्रेजेंट एज का ऐड पूछ रहा था। तो प्रेजेंट एज की बात करें तो प्रेजेंट एज हमारा कितना हो जाएगा, तो सेवन प्लस सेवन प्लस चौदह वर्ष बाद, बिकॉज हमने चौदह ऐड किया परसेंटेज में तो ये हमारा हो गया ट्वेंटी वन, और अजय की कितनी हो गई twenty one plus twenty one, twenty eight plus twenty one यानी कि फोर्टी नाइन। तो टोटल परसेंटेज कितना हो गया, तो twenty sorry twenty eight plus fourteen आपका ऐड हो जाएगा, ट्वेंटी एट प्लस फोर्टीन। तो यहाँ पे हमने ट्वेंटी एट प्लस फोर्टीन किया तो इस तरह से ये हमारा हो गया थर्टी टू। तो हमारा परसेंटेज कितना हो गया, तो twenty one plus thirty two यानी कि फिफ्टी थ्री। ये हमारा हो गया फोर्टी टू, सॉरी ये हमारा हो गया फोर्टी टू। तो हमारा परसेंटेज कितना हो गया, तो सिक्सटी थ्री। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात की जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका सी आई से। इसे भी बस आपको समझने है, आपका क्वेश्चन क्या कह रहा था कि आपका बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन था। आपका कह रहा था कि दर हमारा दे रखा था कितना, forty percent per year, yearly इसे करना था तो फोर्टी परसेंट, और आपका टाइम दे रखा था वन ईयर। बोल रहा था कि सी आई ए कंपाउंड इंटरेस्ट जो है अर्धवार्षिक जोड़ा गया यानी कि हाफ ईयरली जोड़ा गया। तो हमें इसमें निकालने भी थे सी आई, तो हमें इसमें करने क्या होता है, अगर अर्धवार्षिक बोले तो हम इसमें कुछ नहीं करना है। रेट को हमारा फोर्टी परसेंट ईयरली था तो अर्धवार्षिक में हम रेट को आधा करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट, और टाइम को दोगुना करना पड़ता है अर्धवार्षिक में तो टाइम कितना हो गया तो टू ईयर। अब इसके बाद हमें हमें इसके टोटल डाटा नहीं मालूम है, तो इस तरह से आपके इस मेथड पे आपके questions थे। तो आप हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel SSC exam preparation में। आज इस वीडियो में हम 6 अगस्त को पूछे गए डाटा इंटरप्रिटेशन के questions को सॉल्व करेंगे। इसके पहले के दो वीडियोस में maths के सारे questions को हमने सॉल्व कर दिया है, तो जिन लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखा है वो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको दिया गया था कि, कि आपके सब्जेक्ट्स थे Hindi, maths, science and social science, जिसमें कि आपके फाइव स्टूडेंट्स के मार्क्स दिए गए हैं कि फर्स्ट स्टूडेंट्स के हिंदी में 89 मार्क्स आए हैं, maths में 99, साइंस में 88, सोशल साइंस में 92। इस तरह से सेकेंड स्टूडेंट के भी दिए गए, थर्ड स्टूडेंट के भी दिए गए हैं, फोर्थ स्टूडेंट के भी, फाइफ्थ स्टूडेंट के भी। तो हमें इसे देखना था, इसके इस पे आपके कुछ questions थे, ये आपके डाटा दे दिए गए थे, इस, इस पे आपके तीन questions दिए गए थे, तो हम उन तीनों questions को देखेंगे। तो इस पे जो आपका सबसे फर्स्ट क्वेश्चन था, उसके पहले हम क्या करेंगे, सबसे इजी अगर हम चाहते हैं कि हमें इसमें ज़्यादा मेहनत ना लगे, बार बार हमें ना इसे कुछ करना पड़े, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सारे को ऐड कर लेंगे। तो ऐड करने में हम पाएंगे, बिकॉज आपके questions हैं कि questions आपके दिए गए टोटल हिंदी के मार्क्स या फिर फर्स्ट स्टूडेंट्स के टोटल मार्क, इस तरह से आपके क्वेश्चन दिए गए हैं। उसके लिए आपको ऐड करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हम सारे को ऐड कर लेंगे। तो फर्स्ट स्टूडेंट के टोटल मार्क्स आपके कितने हो जाएंगे, तो तीन सौ अड़सठ। सेकेंड स्टूडेंट्स के टोटल मार्क आपके हो गए कितने, तो तीन सौ नवासी। थर्ड स्टूडेंट्स की अगर बात किया जाए तो तीन सौ छियासी। फोर्थ स्टूडेंट की बात किया जाए तो तीन सौ तिरासी एंड फिफ्थ स्टूडेंट की बात किया जाए तो तीन सौ छिहत्तर। अब बात किया जाए हिंदी में टोटल मार्क्स कितने आए पांचों स्टूडेंट्स को मिला के, तो टोटल मार्क्स आए चार सौ उन्नासी। Maths की बात की जाए तो maths में टोटल मार्क्स आए चार सौ सतहत्तर। साइंस की बात की जाए तो साइंस में टोटल मार्क्स आए चार सौ अठहत्तर और सोशल साइंस में टोटल मार्क्स आए थे चार चार सौ अड़सठ। अब ये हमने ऐड क्या किया, इसके भी आपके एक तरीके होते हैं। हम क्या करेंगे, हम देख रहे हैं कि सारे जो है हमारे सौ के नज़दीक हैं, तो हमने देख लिया कि टोटल फाइव हंड्रेड है, तो ऊपर में हम फाइव हंड्रेड लिख दिए। उसके बाद माइनस करेंगे कितने, तो सौ से एटी नाइन कितना कम है, तो एलेवन कम है, ninety nine one, ninety eight two, ninety seven three, ninety six four. तो इस तरह से हमारे हो गए चार तीन सात दो नौ एक दस, फिफ्टी माइनस ट्वेंटी वन आपके हो गए, तो फाइव हंड्रेड माइनस ट्वेंटी वन आपके कितने आ गए, तो फोर हंड्रेड सेवेंटी नाइन। इसी तरह से हमने सारे को ऐड कर लिया। तो ये आपका बहुत ही ज़्यादा ईजी मेथड है ऐड करने का। अगर आप चाहें तो इस इस मेथड से इसे आसानी तरह से ऐड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं हम इस पे questions. इस पे हमारा क्वेश्चन था, सबसे पहला क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि सोशल साइंस के जो मार्क्स है वो हिंदी के मार्क्स के कितने परसेंट है। सोशल साइंस के मार्क्स पूछ रहा है, हिंदी के मार्क्स की कितने परसेंट है। तो सोशल साइंस का मार्क्स आपका कितना है, तो चार सौ अड़सठ और हिंदी का मार्क्स चार सौ उन्नासी। तो हमसे इसका परसेंटेज पूछ रहा है, तो परसेंटेज कितना हो गया, तो चार सौ अड़सठ डिवाइडेड बाई चार सौ उनासी मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। इसका हमारा आंसर हो जाएगा यही चार सौ अड़सठ डिवाइडेड बाई चार सौ उनासी मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड परसेंट। Because आपसे पूछ रहा था हिंदी का मार्क्स सोशल साइंस का कितना परसेंट है। अब इस पे जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हमारा इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा था कि मैक्सिमम मार्क्स जो है सबसे ज़्यादा किस स्टूडेंट्स के मैक्सिमम मार्क्स आए थे। तो मार्क्स की अगर बात किया जाए तो जैसे कि हमने आपको ऐड करके बताया था सारे स्टूडेंट्स की मार्क्स को, तो फर्स्ट स्टूडेंट्स की मार्क्स थी तीन सौ अड़सठ, सेकेंड स्टूडेंट्स की तीन सौ एटी नाइन, थर्ड स्टूडेंट की आपके हो गए मार्क्स कितने तो तीन सौ छियासी, फोर्थ स्टूडेंट्स की मार्क्स हो गई तीन सौ तिरासी एंड फिफ्थ स्टूडेंट्स की हो गई तीन सौ छिहत्तर। तो हमसे पूछ रही थी मैक्सिमम मार्क्स किस स्टूडेंट्स को मिले, तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो मैक्सिमम मार्क्स आपको किस स्टूडेंट्स को मिले, तो आपको स्टूडेंट नंबर टू को आपको मिले क्या मैक्सिमम मार्क्स, ये आपके हो गए मैक्सिमम मार्क्स। इसके बाद जो आपका इस पे आपको पूछा था, सॉरी ये आपका क्या हो गया तो मैक्सिमम मार्क्स। इसके बाद जो आपका सेकंड क्वेश्चन पूछा था मैक्सिमम मार्क्स, ये हमारा फर्स्ट का हो गया फर्स्ट स्टूडेंट का। और सेकंड क्वेश्चन था कि आपका सेकंड मैक्सिमम मार्क्स किसके मिले थे, तो सेकंड मैक्सिमम मार्क्स आप देख सकते हैं किसे मिले थे, तो सेकंड मैक्सिमम मार्क्स आपको मिले थे इस स्टूडेंट्स की स्टूडेंट नंबर थ्री की। अब देख रहे हैं थर्ड सेकंड आपको यही हो गया, तो सेकंड मैक्सिमम मार्क्स मिले थे किसे, तो स्टूडेंट नंबर थ्री की। तो आज के लिए बस इतना ही। आगे के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हम जो भी अपलोड करें उसके आपको अपडेट्स मिलते रहें। Then bye and take care.